इस वीडियो में बात करेंगे कि अगर आप अपने H D F C mobile banking को रजिस्टर करना चाहते हैं, एक्टिव करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको कौन-कौन से स्टेप फॉलो करने होंगे। इसके लिए सबसे पहले आपको आना है प्ले स्टोर पर और यहाँ पर आने के बाद आपको सर्च करना है HDFC bank. इसे हम mobile banking एप्लीकेशन बोलते हैं। इसके बाद आपको ये डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद ओपन कर लेना है। आप जैसे ही ओपन करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर एक वेलकम आता है और इसके नीचे आपको एक कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा। कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर स्टेज आते हैं जो कि टोटल तीन स्टेज होते हैं। अब यहाँ पर पहला स्टेज आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर जो पहला स्टेज है वो है दोस्तों इंटर योर डिटेल का। इसमें आपको अपना कस्टमर आईडी और एक अपना वैलिड मोबाइल नंबर लगाना होगा। अगर आपको नहीं पता है कि कस्टमर आईडी किस तरह से निकाली जाती है तो इसके लिए आपको जब भी आपकी एक किट मिलती है HDFC bank की तरफ से तो वहाँ पर कस्टमर आईडी मेंशन की होती है या फिर फॉर्म के ऊपर लिखी होती है कस्टमर आईडी, जो आप देख सकते हैं। इसके बाद जो भी HDFC की तरफ से आपका मोबाइल नंबर लिंक है वो आपको यहाँ पर फिल करना होगा और कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप अपने यहाँ पर कस्टमर आईडी भर लेते हैं और इसके बाद अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर लगा लेते हैं तो एक ऑप्शन मिलेगा आपको कंटिन्यू का, आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिकेंगे तो आपके पास एक HDFC की तरफ से एक ओटीपी सेंड की जाती है जो कि आपको यहाँ पर फिल करनी होगी या फिर ये ऑटोमेटिक भर जाती है। अगर ये ओटीपी आपके पास नहीं आती है तो आप यहाँ पर रिसेंट पर क्लिक करके ओटीपी को दोबारा से ले सकते हैं। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का, कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने डेबिट कार्ड का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर आपके डेबिट कार्ड के कुछ आपको नंबर शो किए जाते हैं। नीचे के ऑप्शन मिलेगा आपको एटीएम पिन का और एक ऑप्शन मिलेगा एक्सपायरी डेट और ईयर का। तो आपको ये सारी डिटेल यहाँ पर फिल करनी होंगी। तो चलिए हम इन्हें एक बार फिल कर लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का, कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही आप अपनी यहाँ पर डिटेल को ऑथेंटिकेट कर लेते हैं तो इसके बाद आपके सामने आता है कॉन्ग्रेचुलेसन योर डिवाइस is registered और इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, ये आपको अलाउ करना होगा और इसके बाद आपको यहाँ पर एक फोर डिजिट का एक पिन बनाना होगा। फोर डिजिट का पिन बनाने के बाद आपको सबमिट वाले कॉलम पर क्लिक करना होगा। अब जैसे ही आप अपना पासवर्ड सेव कर लेते हैं इसके बाद आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड लगाना होगा जो कि आपने पासवर्ड बनाया है। अब अपना पासवर्ड टाइप करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा लॉगिन का, लॉगिन पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आप अपना पासवर्ड भूल चुके हैं तो आपको एक ऑप्शन भी यहाँ पर मिल जाता है फॉरगॉट का। आप यहाँ पर देखेंगे तो एक ऑप्शन मिल रहा होगा आपको फॉरगॉट का, तो आप इसे फॉरगॉट भी कर सकते हैं। तो सिंपली आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर लॉगिन हो जाते हैं।
अब जैसे लॉगिन होते हैं तो आपके सामने आपका यहाँ पर अकाउंट बैलेंस शो कर जाता है कि आपके अकाउंट का बैलेंस कितना है और यहाँ पर आपको कुछ व्यू डिटेल का ऑप्शन मिलता है और यहाँ पर एक एरो मिलता है। नीचे की ओर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपका बिल पेमेंट, मनी ट्रांसफ़र का ऑप्शन आपको मिल जाता है और किसी को ऐड करना चाहते हैं, यूपीआई पेमेंट करना चाहते हैं या फिर क्यूआर कोड होता है उसे स्कैन पे करके आप यहाँ पर पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ले सकते हैं किसी से और चाहें तो रिचार्ज भी कर सकते हैं। जिनमें एक ऑप्शन होता है मनी ट्रांसफ़र का। तो दोस्तों हमने क्या करना है, सबसे पहले ऑप्शन मिलेगा मनी ट्रांसफ़र का, तो इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जहाँ पर आपका फ्रॉम यानी कि जिस अकाउंट से आप पैसा ट्रांसफ़र करेंगे उसे हम फ्रॉम बोलते हैं और जिसको पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं वो टू में आता है। मान लीजिए अगर आपने पहले से यहाँ पर ऐड अकाउंट कर रखा है तो आप यहाँ पर सर्च कॉलम पर क्लिक करेंगे और यहाँ से अकाउंट को सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप बिल्कुल न्यू अकाउंट यहाँ पर सिलेक्ट करना चाहते हैं, ज्वाइंट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ऐड मैनेज पे पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ टाइम वेट करना आपको। अब यहाँ पर दो ऑप्शन आपके सामने आते हैं, पहला है इंडिविजुअल और दूसरा है मर्चेंट। दोस्तों ज़्यादातर एक आपको इंडिविजुअल अकाउंट मिलते हैं। अगर आप किसी मर्चेंट को यहाँ पर पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो आप मर्चेंट पर क्लिक करेंगे। तो चलिए हमें यहाँ पर सेविंग अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करने हैं, तो इसके लिए हमें यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऐड पे का, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करते हैं तो अब यहाँ पर आपके सामने तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको ऐड बैंक अकाउंट, इसके बाद इंडियन क्रेडिट कार्ड और एक होता है कैश का। ठीक है, अगर आप किसी को अकाउंट पैसे ट्रांसफ़र करते हैं आईएफएससी कोड लगाकर तो आपको सिंपली यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा बैंक अकाउंट यानी कि अकाउंट नंबर लगाकर पैसे सेंड करने का, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको सामने अकाउंट कैटेगरी आ जाती है कि आप किस तरह के अकाउंट कैटेगरी यहाँ पर चॉइस करना चाहते हैं। मान लीजिए आपके पास कोई HDFC का पहले से अकाउंट है या फिर आप किसी को HDFC अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं पैसा, तो यहाँ पर सिंपली आपको HDFC bank account पर क्लिक करना होगा। मान लीजिए अगर आप किसी को नॉन अकाउंट यानी कि नॉन HDFC अकाउंट जैसे कि SBI, bank of Baroda या फिर बैंक ऑफ इंडिया जैसे अकाउंट में किसी और में ट्रांसफ़र करते हैं तो जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है non HDFC bank account in India, यानी कि HDFC को छोड़कर कोई भी बैंक अकाउंट है तो आपको उसके लिए क्लिक करना है नॉन HDFC वाला ऑप्शन, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर कुछ ऑप्शन आपको दिखाए जाते हैं जैसे कि आपका नेम ऑन अकाउंट, इसका मतलब है दोस्तों जो भी आपका अकाउंट नेम है, यानी कि जो आपका अकाउंट में नाम दिया गया है वो यहाँ पर आपको फिल करना है। इसके बाद आपको मिलेगा सेकंड नंबर अकाउंट नंबर का, तो यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर फिल करना है। इसके बाद तीसरा कॉलम मिलेगा आपको री इंटर का, यानी कि आपको जो अकाउंट है वो सेम टू सेम इस कॉलम में फिल कर देना है, यानी कि वो टाइप कर देना है। याद रहे दोनों में आपको अकाउंट सेम ही रखना चाहिए। इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट टाइप का, कि आपका अकाउंट है वो किस टाइप का है। यहाँ आपको आपको कोई और भी ऑप्शन मिल सकते हैं, पर यहाँ पर ज़्यादातर आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि आपका अकाउंट सेविंग है, करंट है, या फिर ओवरड्राफ्ट, कैश क्रेडिट या लोन अकाउंट है, तो आपको यहाँ से चॉइस करना पड़ेगा। अब हमें क्या करना है, हमें सेविंग अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करने हैं, तो हमें सिंपली सेविंग पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब ऑप्शन आता है फाइंड ब्रांच आईएफएससी कोड का। अगर आपको अपना आईएफएससी कोड याद नहीं है तो आप यहाँ पर अपना आईएफएससी कोड सर्च कर सकते हैं। अगर आप फाइंड पर क्लिक करेंगे, फाइंड पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा आईएफएससी कोड का। यहाँ से आप आईएफएससी कोड लगा सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपका आईएफएससी कोड याद है आपको, तो आईएफएससी कोड यहाँ पर दर्ज करेंगे। इसके बाद अगर आपको आईएफएससी कोड याद नहीं है तो आपको यहाँ पर अपना बैंक का नाम और उसकी ब्रांच है जो, यानी कि कौन सी सिटी में आपकी ब्रांच है वो यहाँ पर आपको सर्च कर लेनी है। मान लीजिए मुझे अपनी बैंक का एड्रेस याद है, यानी कि आईएफएससी कोड याद है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर आईएफएससी कोड्स को टाइप कर लेता हूँ। अब जैसे ही आप अपना अकाउंट का आईएफएससी कोड यहाँ पर फिल कर लेते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको फाइंड का, आपको फाइंड पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो भी आपका अकाउंट है उसका जो आईएफएससी कोड लगाने के बाद आपकी ब्रांच ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाती है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट का, तो आपको इस पर सिंपली सिलेक्ट पर क्लिक कर देना है। तो आप देखेंगे कि आपका ब्रांच अकाउंट का आईएफएससी कोड यहाँ पर सिंपली दर्ज हो चुका है। अब इसके बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आगे आप बढ़ जाते हैं, ये अकाउंट आपको फिल कर लेने हैं। अब बात करते हैं कि अकाउंट को लिंक होने के बाद आपको किस तरह से अपने अकाउंट से पैसे ट्रांसफ़र करने हैं किसी और बैंक के अंदर, तो आपको यहाँ पर आ जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपके अकाउंट हैं जो यहाँ पर इस तरह से दिखाई देते हैं। सिंपली आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सारे अकाउंट की डिटेल यहाँ पर आपके सामने आ जाती है और एक ऑप्शन मिलता है ट्रांसफ़र का, ठीक है। आप चाहें तो इस अकाउंट को डिलीट भी कर सकते हैं अगर गलत हो चुका है तो। सिंपली आपको ट्रांसफ़र पर क्लिक करना है। ट्रांसफ़र क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब यहाँ पर जितना भी अकाउंट आपको यहाँ पर फिल करना है, मान लीजिए हमें यहाँ पर सौ दो सौ रुपये इस तरह से ट्रांसफ़र करने हैं तो आपको यहाँ पर फिल कर देने हैं। फिल करने के बाद अब यहाँ पर आपके सामने मोड आता है कि आप इसे N I am P S या एन एफ टी करना चाहते हैं।
अब आईएमपीएस क्या होता है, ये क्या होता है कि इमीडिएटली आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र हो जाते हैं। आपको कुछ ही सेकंड लगेंगे आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र हो जाते हैं। अगर आप एनईएफटी यूज करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक घंटा, दो घंटा या तीन घंटे का टाइम भी लग सकता है। ये बैंकिंग के रूल के हिसाब से होता है, ठीक है। सिंपली आपको हमें क्या करना है, हमें आईएमपीएस करना है तो आईएमपीएस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको रीमार्क पर कुछ भी लिख देना है या फिर आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का। सिंपली आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इस पर पे लिख देते हैं। पे लिखने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने अकाउंट का कुछ इस तरह से डिटेल दिखाई देता है कि आप कितना अकाउंट यहाँ पर यानी कि पैसा सेंड कर रहे हैं और कुछ डेट यहाँ पर आ जाती हैं। इसके बाद एक ऑप्शन आता है आपको I accept का कि आप यहाँ पर इसकी टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लीजिएगा। जैसे एक्सेप्ट करते हैं दोस्तों, यहाँ पर टिक करना आपको, टिक करने के बाद दोबारा से कन्फर्म पर क्लिक करना है। इस पर कन्फर्म पर क्लिक करने के बाद आपका जो पैसा है वो यहाँ से ट्रांसफ़र होने के लिए वेरिफिकेशन माँगता है। आप यहाँ पर ईमेल आईडी या फिर आप मोबाइल नंबर दोनों से कंफर्म करा सकते हैं। अगर आप अपने मोबाइल नंबर पर ओटीपी लेना चाहते हैं तो मोबाइल पर क्लिक करेंगे। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके मोबाइल पर एक ओटीपी सेंड किया जाता है जो कि ऑटोमेटिक फिल हो जाता है। इसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आपका जो पैसा है वो ट्रांसफ़र हो जाता है आपके अकाउंट में। अब यहाँ पर आपके अकाउंट में जो भी पैसा ट्रांसफ़र हुए हैं उसका मैसेज और यहाँ पर आपको उसकी डिटेल यहाँ पर मिल जाती है कि आपने कितना पैसा ट्रांसफ़र किया है और कितना नहीं। इसके बाद आपको सिंपली डन पर क्लिक करना है और आपके पैसे का जो ट्रांसफ़र है वो अकाउंट में हो जाते हैं।